हेलो दोस्तों, FLATWISELY में आप सभी का स्वागत है। तो आज हुआ था CTET EXAM PAPER1 की हम एनालिसिस करेंगे। तो आज के अकॉर्डिंग जो paper आया था वो मॉडरेट था। जो CHILD DEVELOPMENT AND PEDAGOGY थी वो मॉडरेट लेवल की आई थी। अगर लैंग्वेज वन HINDI चूज़ किया है तो वो ईजी टू मॉडरेट में था, और अगर लैंग्वेज टू ENGLISH चूज़ की थी या संस्कृत तो वो भी ईजी टू मॉडरेट में थी। MATHEMATICS मॉडरेट लेवल का आया था, environmental studies easy to moderate. तो ओवरऑल जो paper बनता है वो हमारा आज का मॉडरेट लेवल का था, ईजी टू मॉडरेट नहीं था, मॉडरेट लेवल का था। अब बात करते हैं CHILD DEVELOPMENT AND PEDAGOGY में कौन कौन से क्वेश्चंस आए हुए थे। तो सोशलाइजेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था, थॉर्नडाइक थ्योरी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया है, और इसकी ट्रायल एंड एरर थ्योरी से क्वेश्चन बन के आया था। इंटेलिजेंस के ऊपर पूछा गया था, लैट लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के बारे में पूछा गया था, नोम चॉम्स्की से रिलेटेड आया था। विगोट्स्की की एक थ्योरी आई हुई थी, तो इसमें ये था विगोट्स्की और पियाजे की थ्योरीज में मेन डिफरेंस क्या है, ये था यहाँ पे क्वेश्चन। पियाजे का एसिमिलेशन और एकोमोडेशन आया हुआ था। इंक्लूसिव एजुकेशन में हमारी कुछ लर्निंग डिसऑर्डर्स दिए हुए थे जो कि था डिसलेक्सिकल और एडीएचडी का। कोलबर्ग की मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी आई थी, एनसीएफ 2005 से रिलेटेड क्वेश्चन था। एनईपी का फाउंडेशन लेवल क्या था, तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं कि लिटरेसी है, न्यूमरेसी लिटरेसी है, टीच नेचुरल साइंस है या फिर टीच सोशल स्टडीज़ है, ये पूछा गया था। मल्टीलिंगुअलिज्म से क्वेश्चन था, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से क्वेश्चन आया हुआ था, कंस्ट्रक्टिविज्म पे क्वेश्चन था, लर्निंग पे क्वेश्चन था, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट पे क्वेश्चन था, और साथ ही साथ ZPD zone of proximal development पे भी एक क्वेश्चन पूछा गया था CHILD DEVELOPMENT में। और यहाँ पे जो कोलबर्ग की मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी थी तो वो था कि गुड बॉय और गुड गर्ल ओरिएंटेड थ्योरी आई हुई थी वो वाली भी। और ये पूछा था कि ZPD जो ये जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट है ये दिया किसने है। और ये भी पूछा गया था कि जीन पियाजे की जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी है उसमें जो बच्चा है वो कॉन्क्रीट थिंग्स को कैसे देखता है, मतलब जो उसके सामने थिंग्स है वो उनको कैसे देखता है। बाकी मेन डिफरेंस पूछा गया था। और साथ ही साथ एक ये भी क्वेश्चन था कि सक्सेस अनफिक्स्ड है, अगर एक चाइल्ड लर्न करता है और फिर बाद में वो प्रैक्टिस करता है कंटिन्यूसली, तो चाइल्ड का ऐसा करने से क्या चीज़ पैदा हो जाएगी, एनजाइटी होगी, बोल्डनेस होगी, क्या वो कुछ ज़्यादा ही सक्सेसफुल सक्सेस की तरफ भागेगा तो वो क्रिएटिव हो जाएगा। तो इस टाइप से क्वेश्चन आए हुए थे CHILD DEVELOPMENT के अंदर। अब आते हैं ENGLISH और HINDI में अगर बात करें तो ENGLISH में दो पैसेज थे, अगर लैंग्वेज वन, सॉरी अगर लैंग्वेज टू ENGLISH लिया तो, तो जिसमें से ग्रामर की बात करें तो सिनोनियम पूछा गया था, एंटोनियम पूछा गया था, पार्ट ऑफ स्पीच पूछा गया था और figure of speech. Reading comprehension में अगर HINDI में बात करें तो एक पोएम थी, एक पैसेज था, तो दोनों में ये ग्रामर आई हुई थी, अलंकार थे, उपसर्ग थे, प्रत्यय था, विलोम शब्द थे, वचन, क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम, ये सब पूछा गया था। और HINDI में जो PEDAGOGY आई थी वो लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के बारे में आई थी और लैंग्वेज एक्विजिशन के ऊपर भी था, पियाजे की थ्योरी से रिलेटेड था रिलेटेड था और नोम चॉम्स्की से रिलेटेड था। तो यहाँ पे इस टाइप से कुछ क्वेश्चन आए हुए थे। मैथ्स की बात करें तो sum of three consecutive numbers ये क्वेश्चन आया हुआ था। वैन हिल की थर्ड स्टेज पूछी गई थी। फ्रैक्शन और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन पूछा गया था। टाइम और डिस्टेंस से क्वेश्चन आया था। ओपन और क्लोज एंडेड क्वेश्चन में हमें मतलब कुछ पॉइंट्स दे दिए तो हमें पूछा गया था कि इनमें से कौन सा ओपन एंडेड है और कौन सा क्लोज एंडेड क्वेश्चन है। मनी कंसेप्ट में एडिशन वाला क्वेश्चन था कि ये ये चीज़ें तुमने खरीदी है, उसके बाद अगर तुम इतना माइनस कर रहे हो, तुम अगर इतनी सेविंग्स कर रहे हो और फिर इतना खर्च भी करते हो तो तुम्हें एक फ़ोन खरीदना तो तुम कैसे करोगे। नंबर सिस्टम में एक एक नंबर दिया हुआ था तो इसके प्राइम फैक्टराइजेशन करके जो प्राइम फैक्टर्स बनते उनको ऐड करके आंसर देना था। होगबन की थ्योरी पूछी गई थी, ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन था, एल्जेब्रिक से रिलेटेड क्वेश्चन था, इंक्लूसिव एजुकेशन से क्वेश्चन आया हुआ था। ओड वन आउट में पूछा गया था, ये चार फिगर दी थी, इन सब में सबसे अलग कौन है, क्यूब, ऑक्टागन, पेंटागन, टेट्राहेड्रन, तो इसमें क्यूब अलग था। रेशो से क्वेश्चन आया हुआ था, मेंसुरेशन से क्वेश्चन था, लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन आए हुए थे, क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर थे और प्लेस वैल्यू से भी रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ था मैथ्स के अंदर। अब आते हैं एनवायरमेंटल स्टडीज़ की अगर बात करें तो झारखंड की खेती को क्या कहते हैं ये पूछा गया था। मधुबनी पेंटिंग कौन से डिस्ट्रिक्ट की है तो बिहार की, ये पूछा गया था। टाइगर के ऊपर एक क्वेश्चन आया हुआ था। कॉपर और टिन से रिलेटेड एक क्वेश्चन था। कनौज एक परफ्यूम है तो ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है ये पूछा गया था। थीम्स जो इस बार आई थी ईवीएस की वो थी वाटर और things we make and do. Birds matching में cuckoo, Indian robin, tailor bird और डव यानी कोयल, तो इनको मैच करना था, तो ये ऑप्शन दिए। जो मैप रिलेटेड क्वेश्चन था वो था बे ऑफ बंगाल की कोस्टल स्टेट्स बतानी है। असम में बैम्बू के घर बनते हैं तो इस अकॉर्डिंग क्वेश्चन था। झूम कल्टीवेशन को का दूसरा नाम क्या है ये पूछा गया था, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है। ओड वन आउट में ये था कि चाय है, स्विमिंग है, कॉम्बिंग हेयर है, नीडिंग डो है, तो इनमें से ओड क्या है, तो यहाँ पे टी आएगा बिकॉज हर उसमें हम कुछ ना कुछ कर रहे हैं। यहाँ पे बाल बाहर है, यहाँ पे हम अपने हाथ पैरों का यूज़ कर रहे हैं, हाथों का यूज़ कर रहे हैं, लेकिन टी में नहीं है, टी टी में हम कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे, बस चाय बोला है। प्रेसिडेंट जाकिर हुसैन की बुक के बारे में पूछा गया था कौन सी है, तो वो है blow hot and blow cold. Ladakh से रिलेटेड क्वेश्चन था। ट्रेन से जो क्वेश्चन आए थे उसमें एवरेज स्पीड निकालनी थी। फेस्टिवल का पूछा हुआ था कि कौन सा पूर्णिमा के दिन हमारे इंडिया में सेलिब्रेट नहीं होता, तो ऑप्शन थे दिवाली, राखी, होली, शिवरात्रि। बाकी क्रिटिकल थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चंस थे। तो आज का ओवरऑल paper जो था हमारा वैसा था, मॉडरेट लेवल का था, बट ठीक था।
जिसने अच्छे से पढ़ाई की होगी वो डेफिनेटली पास हो जाएगा। So thank you for watching it, best wishes with you, keep studying, working hard, do like, subscribe and share our YouTube channel and bell icon को प्रेस करना मत भूलना लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। So bye.